Hello everyone, good morning. आप देख रहे हैं GK Nice YouTube चैनल। तो इस वीडियो में आपको मिलेगी lt grade शिक्षक भर्ती को लेकर अपडेट। तो आप सभी के लिए बड़ी अपडेट है क्योंकि lt grade शिक्षक भर्ती दो चरणों में होगी। तो आप सभी के लिए बड़ी खबर है, पूरी जानकारी इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। राजकीय विद्यालयों में lt grade bharti अब दो चरणों में होगी, ठीक वैसे जैसे पीसीएस में होती है। पहले प्रारंभिक परीक्षा कराई जाएगी, इसमें सफल अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा में शामिल होंगे। भर्ती परीक्षाओं में पारदर्शिता लाने के उद्देश्य से लोक सेवा आयोग ने एक चरण में भर्ती की व्यवस्था समाप्त करने का निर्णय लिया है। माध्यमिक शिक्षा विभाग में आयोग को सहायक अध्यापकों के पाँच हज़ार से अधिक रिक्त पदों की सूचना मिली है। कुछ विषयों में अर्हता को लेकर स्थिति स्पष्ट न होने से विज्ञापन जारी नहीं हो पा रहा है। इससे पहले आयोग ने पहली बार 2018 में दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर भर्ती निकाली थी और 29 जुलाई 2018 को लिखित परीक्षा में गड़बड़ी और पेपर लीक के आरोप में आयोग की तत्कालीन परीक्षा नियंत्रक अंजुलता कटियार को गिरफ्तार कर लिया गया था। इस घटना के कारण आयोग की काफ़ी बदनामी हुई थी। ऐसी घटना की पुनरावृत्ति रोकने के मकसद से आयोग ने दो चरणों में भर्ती को कराने का निर्णय लिया है और विज्ञापन जारी होने तक रिक्त पदों की संख्या बढ़ सकती है। आप सभी के लिए ये भी बड़ी खबर है क्योंकि अभी कुछ विषयों में अधियाचन नहीं मिल पाया है। तो लोक सेवा आयोग की ओर से स्पष्ट कर दिया गया है, lt grade शिक्षक भर्ती दो चरणों में होगी। पहली प्रारंभिक परीक्षा और दूसरी मेन परीक्षा होगी। प्रारंभिक परीक्षा पास करने वाले अभ्यर्थी जो आपकी मेन परीक्षा होगी उसमें शामिल होंगे। उसके बाद आपका चयन lt grade शिक्षक भर्ती में कर लिया जाएगा। तो ये थी आप सभी के लिए बड़ी खबर। और स्कूलों में 9000 से अधिक पद खाली हैं। प्रदेश के तेईस सौ बत्तीस राजकीय महाविद्यालयों में शिक्षकों के नौ हज़ार आठ सौ बयासी पद खाली हैं। प्रवक्ता के सैंतालीस सौ हैं, सहायक अध्यापक के उन्नीस हज़ार तीन सौ, कुल चौबीस हज़ार पद स्वीकृत हैं। इसमें से सत्ताईस सौ सत्रह प्रवक्ता और बारह हज़ार दो सौ चौरानवे सहायक अध्यापक कार्यरत हैं। तो ये थी आप सभी के लिए बड़ी खबर। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.